हेलो नमस्कार मेरा नाम दलबीर है और मेरे इस यूटूब चैनल में आपका स्वागत है मेरे इस यूटूब चैनल का नाम इंडियन टेक्निकल फार्मिंग है और आज मैं आपके लिए खेती से जुड़ी एक नई वीडियो लेकर आया हूं इस वीडियो में आज मैं आपको बताता हूँ कि देश्ची का पास की जिससे की हमें कम खर्चव कम समय में जादा से जादा पसलगी पैदावार प्राप्त हो जिससे की हमें एक अच्छ इनकम प्राप्त हो इस वीडियो का अंद तक जरूर देखे तक कि आपको खित्ती से जुड़ी से भी जानकारी प्राप्त हो, अगर आप चैनल पर नए हो तो वीडियो को लाइक, शेर वाच चैनल को सुब्सक्राइब जरूर करना ताकि अन्य खिसानों को खित्ती से जुड़ी से भी जानकारी प्राप्त हो, और आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही, चलो को चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं यहां देशी कपास के किसमे 15 अपले से शुरू होती है विजाई अरियाना में मुख्यत कपास के तीन तरह की भी इस किसानों की तरफ से प्रियूब किये जाते हैं जिसमें नर्मा बिट्टी कोटन तथा देशी कपास सामिल है कपास क सभी फिजों की बजाई अपरेल से शुरू हो जाती है जो पूरे महिने में रहती है देशी कपास लगाने वाले खिसानों को और याना सकार प्रतियंकर 30,000 रप्य की विट्या मदद देती है इस मदद को प्राप करने के लिए राज्य कैसे किसानों को मेरी पिसल मेरा बिव किसान के लिए रिजिस्ट्रेट करवाई जानने के बाद उसका बुद्धिक सत्यपान होगा इसके बाद किसानों को असी जारी की जाएगी गुलबी सुंडी बनिया समस्या कपास अर्याना में प्रमुक नगदी फसल है जिससे अर्याना के किसान थोड़ी नमकिन वा कमजोर बुमी में सबलता पुरुक उगा रही है दान की तुलना में इसमें लागत कम रहती है जबकि बजार में इसका बाउत दान से अधिक करता है ऐसे में किसान कपास की तरफ अधिकास कर्सित हुए है लेकिन वित्य कई वर्सों में उत्तर बात में होने वाले कपास की फसल पर गुलाब पी सुनदी लग जा रही है, जिस में कपास की फिसल खराब हो जा रही है, जिसको देखते हुआ वीत्यक कुछ समय से विसे से गुलाब पी सुनदी मनेजमेंट के लिए इसी टकनोलोजी पनानाईंगें पर जोड़ दिए रही हैं, वहीं इसी भी चरियान। आज हम बात करते हैं देशिक पास की वराइटी के आर 111 की, ये के आर 111 वराइटी सकती वर्तक आईबरेर सिस प्राइवेट लिम्टेट के दवारा बनाया गया है, इस किसम का फिलावदार होता है, इसमें 22-23 फल दारक्स काय होती है, इसमें टिंडे का वजन 23-23 ग्राम तक ह होता है, सदानता है, इसमें 3-4 ताडियां होती है, इसके पकने के वद्दी 160-130 दिन होती है, ये कम समय में पकने वाली किसम है, अधिक जान करें तो आप संपर करें 0-162-262-563, सकती वर्तक आईबराइट शिट्स प्राइवेट लिम्टेट तिलक बजार इंशार, के आर 11 बार सरकार द्वारा नोटिपाइड किसम है, अखिल बारतिया समनित के पास सुदात प्रियोजनास प्रिक्शनों के अनुशार के आर 11 ने उत्तर बारत में AH1 के तुलना में अधिक थता अरियाना में AH1 से अधिक CC1CR से अधिक थता राजस्तान में राज DH9 से अधिक पैदा कली वा फूल बनने से पहले के वस्ता बुक्की में सुंडिया परवावी रहती है, जो बुक्की को खाती रहती है, जिनके और किसान का द्यानी नहीं जाता है, उसमा दिस्तिक पास में पोदो पर फूल दिखाई नहीं देती है, ये सुंडिया फूल और फूलो को खाती रह के बाद में खिसान का ध्यानी सोर जाता है। अता फसल बचाने तुधु ट्रेसर का पहला सप्रेज जुजलाई के पर्थमसप्ता में अवस्या करे। उसमें खिसान यह ना देखे कि उसमें कोई केड़ा है या नहीं है। अक्सर खिसान यह भी सोचता कि बरसाथ आएगी तो को ही सप्रे करूआं अन्ता किसान बाई बरसांत आने या पानी लगाने का इंतिजार नहां करें ट्रेसर के पहले जटकाओ के बाद सतर मिलिमेटर ट्रेसर या डेड़ सो ग्रम टाकुमी पट्टी एंकड का सप्रें दस से पंदरा दिन के अंतराल पर दुराते रहे उस पवस किरो पंतारिस की सप्रे को कम से कम दो बार दोराई जिससे फलों को अधिक खुराक मिल सके इससे आपकी पैदावार ज़्यादा होगी कर्प्या द्यान दे की किसान बाई दवा का चिटकाओ करते समय या सुनिशित कर ले कि टैंक या टंक की से ग्यों के फसल में टूपोर् चांच बर च्यार पाने की जांच नंबर पांच बूमी नंबर चह जलवायों नंबर साथ केत की त्यारी नंबर आठ फसल पति या फसल चकर नंबर नुव पीज का सुनाओ विज 11 किसमे विज ऑν Schlur Crowd 25 की मातरा नंबर दस बिजाई या फसल की बूआई नंबर गयरा फसल क ऐसी चेतरों में, नंबर 12, खर्पत्वार की रोगताम, नंबर 13, 30 दिन बाद सिच्चाई, नंबर 14, 30 दिन बाद निराई या गुडाई, नंबर 16, 30 दिन बाद सिच्चाई, या फिर वर्षा, नंबर 15, जलगा प्रबंदन, नंबर 16, केटवा रोगा प्रबंदन, नंबर 17, सप्रे, एंप्टी कलोराईड, मोनू, आसाटाप, फंगस के लिए कॉपर ओक्सी कलोराईड, इतियादी, प्रफलो के बड़वार के लिए, टोनिक का प्रियोग, नंबर 1, प्लैनो फिक्स, नंबर 2, कल्टार, नंबर 17, फसल में खाद का उप्योग, फिर चुनाई, फिर बंदारन, ये मुखे स्टैप है, जो देशिकवास की फसल में उप्योग किये जाते हैं, अब हम बात करते हैं, देशिकवास की पुरी उग्यानिक खेती के बारे में, नंबर 1, उप्योग कोच में, देशिकवास की बिजाए का उप्योग कोच में, अपरेल वा मही मिनना होता है, बजार में कपास की बहुत सी वरायटी और प्लब्द होती है, अपरेल महिने के बिजाई के लिए हमागेती वरायटी, वह पंदरा मैं के बाद हम तेसी कपास के लिए पचेती वरायटी का ही चुनाव करते हैं निम्बर दो, खेत का चुनाओ इसके बाद हम एक तरशि कपा़ की विजही के लिए हम खेत का चुनाओ करते हैं अगर पहले उस खेत में सरसों की विजही की थी तो सरसों के फ़नों को रोटा वेटर की साथा से एक दो बार अच्छी तरह से जोताई कर दे ताकि सर्सों के फाने अच्छी तरह से मिट्टी में मिल जाए फिर आप एरो की साहता से एक दो बार अच्छी तरह जुताई कर दे फिर आप लेजर लेवलोर की साहता से खेत को समतल कर दे ताकि खेत किसे चाही अच्छी तरिके से हो जाए अब हम बात करते हैं देशिक पपास की खेते के लिए मिट्टे की जांस सबसे पहले अपने खेत की मिट्टे की जांस करवा ले जिससे हमें या पता चल जाता की मिट्टे में किन किन पोसकत्तों की कमी है और खेत की मिट्टे किन किन फसलों के लिए उप्यूकत है और इस मिट्टे में कौन-कौन शिपसले उगाई जा सकती है जैसे गहूं, चना, अरहर, सरसों, राया, बर्सीन, गना, अलू, मक्का, बाजरा कपास, त्यादी मिट्टे की जांसे में यहा पता चल जाता कि इसका प्याचमान कितना है दसी खंपास की बिजाई, फासपोर्स वा पूटस बिजाई के समां पूरे, अगर फासपोर्स बिजाई पर नहीं डार ले गई हैं, तो बोक्की पर पूरे, बोक्की का मतल्ब फूल आने पर पूरे, अध्मHello, अदि नाइट्रोजन बोक्की के समां 15-60 दिन पशहर नाइट् की अगर आप फचल की वीजाई के लिए नेरी पानी गाय चिन्यमाल करते हां तो यह अवी प्रकार की फचलों के लिए बहुत अच्छा है और इसमें बीज का अउंकूले 1230 तक हो जाता है अगर आप एज अ इस लिए पानी की जान्स कर 앞으로 भी जुरूरव हमiman बहुत जरूरी है कपास की खिट्टी के लिए बूमी का चुनाओ कपास की खिट्टी के लिए अच्छी जल-दारण और जलनकास समता वाली बूमी होनी चाहिए जिन सय сказала में वर्षा कम होती है वहाँ इसकी खित्टी अधिक चल्दारण वाली समता वाली मट-Tiy-र बुम्मी में की जाती है, जहां शिक्षाई की स्विधाइं उपलब दो, वहां बलूई व है बलूई दो मत मिट़्े में इसकी खिपती की जा सकती है, यह अलकी अमलिया यहें शारी बुम्में उगाई जा सकती है, इसके लिए उप्यूकत PH, von 5,55% से 6% है, अलांकि इसकी खेत्ती शाड़े आठ पीच मान तक वाली भूमी में अच्छी तरह शेक की जा सकती है कपास की खेत्ती के लिए मोसम वह जलवायू यदि परियापत सिच्चाई सुविदा उपलब्द हो तो कपास की फचल को मई मा में ही लगा जा सकता है सिच्चाई की प्रियापत उपलब्दा ना उने पर मानसूं की उप्योकत वर्षा होती ही कपास की फचल उगा सकती है कपास की उत्म फचल के लिए आदरस जलवायू का उनाव सकता है फचल के उगने के लिए कम से कम 16 डिगरी सेंटीगरेट और अंकुरून के लिए आदरस तामान 32 से 24 डिगरी सेंटीगरेट होना हो चीता है इसके बड़वार के लिए 27 डिगरी तामान होना चीए फल लगते समय दिन का तामान 25-35 degree centigrade और राते ठंडी होनी चीए कपास के लिए कम से कम 50 degree centigrade सेंटीमेटर वर्षागा होना आविशेक है 125 सेंटीमेटर से अधिक वर्षागा होना कपास के लिए अनिगारक होता है कपास की उनत के लिए खेट के त्यारी उत्री बात में कपास की खेटी मुक्त से चाया दारी दोती है इन चेतरों में खेट की त्यारी के लिए एक से चाय कर एक से दो गैरी जुताई करने चीए इसके बाद 3-4 अलकी जुताई कर पट्टा लगा अगर भुवाई करने चीए, कपास का खेत त्यार करते हैं, इस बात का जान रखना चीएगी खेत पूर्णत्या समतलों ताकि मिट्टे की जल दानवा जल निका समता दोनी अच्छी हो, यदि खेतों में करपतवार की इसके बाद 3-4 बार एरो चलाना काफी होता है, बौई से पहले खेत में पट्टा लगाते हैं, ताकि खेत समतलों जारी या फिर आप लेजर लेवलर की साथा से खेत को समतल कर सकते हो, अगर आप गोपर की खात का इस्तियमाल करते हो, तो 8-10 ट्रोली एक अंकट के लिए प अदल कर देए, अब हम बात कते हैं फसल पत्य या फसल चक्र, फसल चक्र एक ऐसी प्रनाडी है जिसमें फसलों को इस करमे बढ़ा जाता है, जिस्से की मर्दा के उरुकता सकती बने रही, एक सपल उत्पादन के लिए उत्तर द्याई प्रमुकर को में इसे एक फसल चकर ए मगारों कर बोना किस चातर के भूमी जलवाई एंद मुआ करकों के दारky पर भीविन फसल्ाष करक पना जाते एक अच्क हे फसल्ाष क्वमा कर ये किसान अपनी भूमी में अधिकphasisar आप कमा सकता है फसल चक्रों की संक्या तीन होती है एक वर्षिय फसल चक्र जैसे मक्का के बात गये हूं दो वर्षिय फसल चक्र जुवार बरसीन दान मक्का इसके तरिक्त फसलों के चक्रों के दारपत फसल चक्र को वर्गिकत किया गया है रविक की फसल में अपनाय जाने फसलचकर के सिधांथ उतली जड़ाणवाली फसलो को उगई है देख खाद की आशकते वाली फसलो को उगई है धेख जल की आशकते वाली फसलो के बांवाद, और बावी धशेटरों में आच्छा दित परसलों का समाविष होना चाहिए, परसल्सक्र के एलाब किसी खेत के परती का शेटर प्ल में से एक निश्चत समय में होने वाल उत्पाद में वर्द्य होती है, विवन परसलों का कालिया करने निश्चत हो जाने थे उनकि आवस्च एक बीज का थता कर पत्माने सीन आदी का उंचित समय के उनुसार पिरियों किया जा सकता है फसल चक्कर में गैरी कम उतली वाली जड़ों के समयलित होने के काण बूम में क्यों पुर्गी सिता थता निच्चे की सत्य से तो सकत्तों का फसल चक्कर द्वारा उंचित वह तेज प्रवाव में पनपने वाले विविन बीमारियों के परवाव में कमी आती है प्रवाव में प्रवाव में कमी आती है फसल चक्कर बनाने से किटो थदा खर्पतवारों पर भी नियंतरन होता है अब हम बात करते हैं देशिक पास के लिए बीज का चुनाओ बीज की किसम या वराइटी या बीज का उप्चार बीज की मातरा हमें अपने खेत में फसल की बिजाई करते समय ऐसे बीज का अलग अलग वीज की बातरा बीज की वराइटी मार्केट में उफलब्द होती हैं भीस वराइटी में एक ऐसी वराइटी का सुनाओ करता हैं जों मारी सेतरवा जमीन वे पानी के एसाब से ज़्यादा उतपादरन देती ह supervisionका इस एक हैसी कंपनी के बीज का सुनाओ कूरना और एक अच्छा ओरिजिञल वीज हम एक अच्छा अच्छा उत्पादन देता हैं अब हम बात करते हैंगेच की बीज मेरें की गपचार कर्वीं हम विमारी की रोकताम के लिए घिसकारका कहते ह। निसे हम फंगे साइड इंसेक्टिसैड हो राज्यों कल्चर बिकते हैं सबसे पहले हम बीज को फंगे साइड की दोौईयों से उपचार करते हैं फिर हम उसको her 2 package की विजाए करते हैं वो Sankar 취 SmolU की वरायटियों में हम ये 2 patch की विजाए करते हैं अगर हम새 संकर खबास की कि दयशी वरायटिए बिजाए करते हैं तो हम एक 담कर क्षपर क 저희 एकड़ में अलग बक साथ HD 123 HD 324 HD 432 वसंकर किसमे एए एए एच वन एए एच बतीस वाक के आर चौन सटी यह देशी कपास की उनत किसमे हैं जो बहुत बढ़िया उत्पादन देती है HD 324 इस देशी कपास की किसम के पूद्दे लारंगे पत्ते का मद्यम और रंग लाल होता है इस किसम के फूल गुलाबी रंगे फूलों के अंदर गैरे लारंगे दबेयों प्राकन पिले रंगे होते हैं इसके पूद्दे में 3-4 मजबूत वानस्प्तिक सखाय होती है उसद अधिक पैदावार 9-10 कुंटल परतियां कड़ है इसके रेस्टे के वह सद लंबाई 15-16 मिल्लीमेटर और रूवी का पतिसत ब्याड़ी से है यह किसम पकने में 115-188 देन लेती है इसलिए का पास ग्यों फसल सकर की लिए पिकत है इदिए इस किसम के वाई या विजाई 15 अगर अप्रेल मा के पहले पकवाड़े में की जाए तो अधिक पैदावार के साथ साहर रेस्टे के गुण मत्ता में भी अच्छी सुधार होती है विजाई या फसल के बुवाई विजाई अगर आप मशीन के साहता से खाद की विजाई विजाई के बुवाई एक साथ कर सकते हैं विजाई के समय में लाइन से लाइन के दूरी थी फूट विजाई के गरहाई आठ से दस संटीमेटर रखनी चीए विजाई के समय बीज गिल्ली मिट्टी में ही डिलना चीए वा इसके उपर 5-6 संटीमेटर जमीन की पर चड़ जानी चीए ताकि बीज गा जर्मिनेशन अच्छी तरिक़्े से उसकी, अब बीज गंकून तरिक़्े से उसकी भुसल की बॉह इसी चित था ऐसे च्छेतरों में, आप नहारी पानी से कि जा सकती है वह ऐसे च्छेतरों में वर्षा के अदार पर इसकी बिजाई की जा सकती है खर्पतवार की रोक्ताम के लिए में बिजाई के तुरुंत बाद पैंडा में लिथियां 30% इसी का ही छिटकाव करना चाहिए 500 mm द्वाई को 200 लेटर पानी में उसका गोल मना कर उसके उपर एक अंकड में उसका शिटकाव करना चाहिए इस से कर्पतवार वहाँ जर्मिनेशन नहीं होगा अब बात करते हैं कपास की कित्थे के लिए निराई गुडाई हैं उसी चाहिए पहले निराई गुडाई उंकूर्ण के 20 से 25 दिन के बाद करने चाहिए यदि फसल में सिचाहिए की जूट पड़े तो अलकी सिचाहिए करने चाहिए इस से कीटवा रोग आशर कम रहता है यह अच्छी पैदावार होती है वहीं अगर बारिस ज़्यादा हो जाए तो हमें सिचाहिए की आश्कता कम पड़ती है जल परबंदन कपास की खेती में जल का परबंदन भी होना बहुत जुरूरी है क्योंकि अगर ज़्यादा वारिस हो जाए तो हमें जल निकास का परबंदन करना चाहिए यह आप पंप की साइटा से कर सकते हो कपास की खेती के लिए खा दें उरक कपास की उननकि किश्मों के अच्य परदयवार के लिए पर..... 150 किलोग्रामभी में सल्फर 25 किलोग्राम प्रियापत होता है सल्फर की फूरी मातरYo आप मुआएगास में तना इत्रोजन का 15 परभी स Bread आप आपगासमे बरबर बागों में 30-90 दिन के तरह पर देना चाहिए वह फास पोस्वा फुटास के आद्धी मातरा बुआईगे समय तता आद्धी मातरा 60 दिन के बाद देना चाहिए वह अच्छी पैदावार के लिए अब हम बात करते हैं कपास की फसर में लगने वाले मुख कीट गुलाबी सुंडी कपास की पसर के लिए कर कोई सबसे बड़ा दुस्मन केट है तो वह है गुलाबी सुंडी जो अपना पूरा जिवन उसके पोदे पर बिताती है यह पास के छोटे पोदे कलीवब फूल को नुक्सान पुजाकर पूरी पसल को नश्ट कर देती है, इसका प्रकौप हर साल होता है प्रबंदन, इसके नियंतरण के लिए कुरो मंडल के किट ना सकता फेंडाल, 50% इसी का चटकाव कुरो है, फेंडाल एक भू, आयामी किट ना सका है यह किडे पर लंबे समय तक नियंतरण रखता है, इसके लाओ इसमें तेज देखी गंद होती है, जो वैसके किट को अंडा देने से रोपती है स्पेद मक्खी, यह किट देखने में पीले रंगा होता है, लेकिन इसका शरीर स्पेद मौम जैसे पाउडर से डखा होता है, यह पो देखी पत्यों पर एक चिप स्पा तरल पदार छोड़ता है, यह पत्यों का रस चुछता है परबंदन, स्पेद मक्खी किट परबंदन के लिए कोरोम अंडल गा फिलियों किट नासक का प्रियों करें, फिनियों में दो अनोखी किट नासकों की जोड़ी है, जो दो विविन का रहे से लूचिये काम कर सकते हैं, इसके इलावे यह पैट वर्हानिक प्रभाव से यू तरागी जूर्थ पड़ती हैं, अब हम बात करते हैं महू या फिट किट की या बहत कॉमल किट होता जो दिखने में मटमिले रोका होता है, महू किट पास की पत्यों को खुर्च कर उन्सका रश दूच लेता है, इसके बाद पत्यों पर एक चिपचपा पदा चोड़ता है परबंदन इसकी किट की रोक्ताम के लिए कुरो मंडल के फिन्यो किट नासक का चिटकाओ करें, अगर आप दूसरे किट नासक का चिटकाओ कर सकते हो तो आप डोक्टर की सहितास के नुसार तेला किट काड़े रंगा या किट पुद्धो की पत्यों को कुछ कर इसका रस्ट पी जाता है, इसके लिए बजार में बहुत सी किट नासक दोई या उपलवद है, आप तेला किट के लिए सप्राक करें राम अच्छर या देखने में पांच बुजाय कर और पीले रंगा होता है, इसके केट के आगे के पंको पर एक काला दबा पाया जाता है, जो कपास की शिचु हैं वशक अवस्ता में पत्यों का रस चुचता है, जिससे पत्या पीली पढ़कर सुखने लगती है, परबंद को परती लेटर पानी के साथ गोल बना कर अच्छटकाओ करें, मेले भग इस परजाती के केट की मादा पंक वीन होती है, वहीं इसका सरी स्पेट पाउडर से डगा होता है, अलांकि इस केट के सरीर पर काले रंगे पंक होता है, तो सखाओ तन्ने फूल, पूरी प्रणवर तता गेंटों का रश्चु जाता है, इसके बाद इस मीठा चिपश्वा पर दा छोड़ता है, इस के परबंदर के रोगताम के लिए पूरे खित के आसपास पीले परपंच लगाए, अब हम बात करते हैं कपास के पसले में लगने वाले प्रमुक रोग, नमबर एक ज्वा अंगमारी रोग, ज्वान जुल्चायम कुणियां दबा रोग, यह रोग पुद्दे के वयू विया बागो को नुक्सान पुचाता है, जहां छोटे गोल दब्बे मन जाते हैं, जो बाद पीले पर जाते हैं, यह कपास की सहपतियों और घंटों को भी नुक्सान पुचा जाता है, इस रोग एकान गंटा समय से पहले ही खुल जाता है, जिस सेरे सा खराब हो जाता है, इसके रोग थाम के लिए अनुश्य सिद्ध किटना से कही प्रियोग करें, नमबर दो, मायरो थीश्यम पत्ति दबा रोग, इस रोग के एकान पतियों पर ललके और बाद में तोटकर निच्चे गिर जाती है, इस से 25 से 30 परसंट उत्पादन में कमिया जाती है, रोग थाम के लिए अनुश्य सिद्ध किटना से कही प्रियोग करें, अर्टरनेट या पत्ति दबा रोग, मौसम में तदिक नमी के कान पत्तियों पर अलके पूरे रंग के दबे बन ज जाती है, ठंडे में मौसम में इस रोग उगरता दिक होती है, इसके रोग थाम के लिए अनुश्य सिद्ध किटना से कही या डोक्टर के प्रामर्स के अनुशारी किटना से का प्रियोग करें, नमबर चार पोद अंगमारी रोग या रोग पोदे की मुसले जोड़ों को छ सपरे, खपास में 30 दिन के बाद अलके द्वाई का ही सपरे करें, जैसे इंडे कलोराइड मोनो, उसके बाद आप बिमारी के अनुशार भी आप सपरे कर सकते हो, या फिर आप टाटा आसाटा पर 100% इसी का चटकाओ करें, अगर आप फंगस की द्वाई के लिए रोग थाम के लिए चटकाओ करते हैं, तो आपको प्रोक्स कलोराइड का ही प्रियोग करें, अगर आप के खेत में फल फूलो की संक्या को बढ़ाना चाहते हो, तो प्लानोफिक्स कल्टार जैसे टोनिका प्रियोग करें, जो खेत में फूलो की संक्या में बहुत, भारी मातरा में बद्धी उत्ती है वह फूलों का जड़ना बंद हो जाता है इसे उत्पादन में भारी वर्द्धी उत्ती है अब बात करते हैं उत्पादन की कपास की खित्टी से उत्पादन की चुनाई लगबग नुमबर वैद दिसमीमबर के पहले सब्टक तक हो जाती है इसकी उत्पादन की बात् क देट जाती है अब फिर इसका बंदान कर दिया जाता है अगर आपको यह वीडियो पसंदा है तो इस वीडियो को ज़ादा से ज़ादा लाइक, शेर, कमेंट करेंगे ज़ादा पर करी का, कमेंट झाल झाल